आज की रोरोंटे खड़े कर देने वाली थी पहले सेग्मेंट से लेकर क्लोजिंग सेग्मेंट तक फैंस कांप दे रह गए पहले सेग्मेंट में रोमन रायन्ज ने अगातक बीमारी के कारण अपनी युनिविसल चेंपियर्नशिप छोड़ दी इसके बाद तो फैंस फूट फूट कर रोने लग गए डीन एंब्रोज और सेथरॉलिक्स की आँखों में भी आसुआ गए रोमन रायन्ज शायद अब दो माइनस तीन साल तक नजर नहीं आएंगे लेकिन जो मेन वैंक में हुआ वो किसी ने सोचा नहीं था मेन वैंट में तेग टीम चैंपेंचिप के लिए सेथरॉलिक्स और डीन एंब्रोज का मुकाबला जिगल और मैकिन टायर के साथ हुआ ये माच काफी शानदार चला मैच एक बार सेथरॉलिक्स और डीन के हाथ से निकल रहा था तबी स्ट्रो मैन आ गए और मैकिन टायर को मार मार कर बेक्स्टेज ले गए मौके का फाइदा उठा कर सेथरॉलिक्स और डीन एंब्रोज ने जिगला के उपर फिनिश अग्मूव लगा कर ये माच जीत लिया और टायर्टल भी दोनों ने जश्न मनाना शुरू कर दिया लेकिन अचानक से सेथरॉलिक्स पर डीन एंब्रोज ने डार्डी दिद्स मार दिया शील्ट का इसके बाद तो अंती हो गया इसके बाद डीन एंब्रोज ने गुस्से में सेथरॉलिक्स को बुरी तरहें हपीड दिया फ्लो पर भी नीचे सेथरॉलिक्स को उन्होंने डार्डी दिद्स मार दिया एक ही रात म कब सेथ्रॉलिक्स को डीन एम्ब्रोज मार रहे थे पूरा एरीना शान्त हो गया, फैस सवाल पूछ रहे थे कि डीन ऐसा क्यों कर रहे हो, पहले रोमन गए और इसके बाद अब शील्ड टूट गई है, डीन एम्ब्रोज और सेथ्रॉलिक्स अब अलग-अलग राम करेंगे, दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन गए है, डीन एम्ब्रोज ने ऐसा क्यों किया अब इसका जवाब तो अगली रोम में ही मिल पाएगा, जेड न्यूस की रिपोर्ट,